Hello everyone, how are you all? Today I am going to tell about differencebetweenindependencedayandrepublicday. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Independence Day मीन्स स्वतंत्रता दिवस एंड Republic Day मीन्स गणतंत्र दिवस के बीच के डिफरेंस, मतलब उनके बीच क्या अंतर है, ये बताने जा रही हूँ। बहुत से लोगों को Independence Day और Republic Day के बीच का डिफरेंस कम ही पता होता है, तो आज के इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट पॉइंट को बताऊंगी जिससे ये हमारा क्लियर हो जाएगा कि Independence Day और Republic Day में कितना महत्वपूर्ण अंतर होता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा मेन पॉइंट है कि Independence Day it is celebrated on fifteenth August. Independence Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? पंद्रह अगस्त को। जबकि Republic Day it is celebrated on twenty six January. जबकि Republic Day छब्बीस जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, जे जनवरी। Independence Day, we got freedom on this day. Independence Day वाले दिन हमें आज़ादी मिली थी, मतलब हम फ्री हुए थे, हम आज़ाद हुए थे। जबकि Republic Day वाले दिन constitution came into effect on this day. हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो हमारा संविधान है, वो क्या हुआ था इस दिन लागू हुआ था, Republic Day वाले दिन। अब थर्ड मेन पॉइंट है the prime minister hosts the flag. Independence Day वाले दिन जो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर होते हैं, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं, वो फ्लैग होस्टिंग करते हैं। जबकि Republic Day वाले दिन the president hosts the flag. जो प्रेसिडेंट होते हैं हमारे देश के, जो हमारे देश के राष्ट्रपति होते हैं, वो फ्लैग होस्टिंग करते हैं। And the flag hoisting ceremony takes place at the Red Fort. Independence Day वाले दिन फ्लैग होस्टिंग के लिए जो हमारा सेरेमनी प्लेस होता है वो होता है रेड फोर्ट, मतलब लाल किला पर प्रधानमंत्री फ्लैग होस्टिंग करते हैं, झंडा फहराते हैं। जबकि Republic Day वाले दिन flag hoisting ceremony takes place at the Rajpath. जबकि Republic Day यानी गणतंत्र दिवस वाले दिन राजपथ पर हमारे देश के जो राष्ट्रपति होते हैं वो फ्लैग होस्टिंग करते हैं। तो इस तरह आज की इस वीडियो में हमने फोर ऐसे मेन पॉइंट को देखा जिससे कि हमारा Independence Day और Republic Day के बीच का अंतर हमें अच्छे से समझ में आ गया होगा। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।